दोस्तों, आज मैं आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग कहानी सुनाता हूँ। कहानी का नाम है the Verger. Verger का मतलब होता है चर्च में एक केयर टेकर टाइप का होता है, एक इंसान होता है जो चर्च की रखवाली करता है। इस कहानी को लिखा है विलियम Somerset Maugham ने। विलियम Somerset Maugham अपने टाइम के जीनियस थे जो ह्यूमन नेचर को अच्छे से समझ चुके थे। जब कहानी सुनोगे तो आपको फील होगा। ये कहानी है एल्बर्ट एडवर्ड नाम के एक आदमी की, जो सेंट पीटर्स चर्च में एक Verger का काम करता है, केयर टेकर का काम करता है। लगभग 16 साल से वो ये काम कर रहा है और कभी भी उसको ये काम करने में कोई हिचक नहीं हुई, बल्कि वो प्राइड फील करता है। और वो एक ही टाइप के कपड़े पहनता है, एक गाउन टाइप का होता है, उसको पहनने में भी कभी उससे प्रॉब्लम नहीं हुई। वो अपनी चीज़ों की इतनी कदर करता है, उस गाउन को प्रेस करके रखता है, आयरन करके रखता है। और 16 साल की नौकरी में इसको जितने भी गाउन मिले ना, इसने बड़े प्यार से उन गाउन को अपनी अलमारी के नीचे सजा कर रखा है। इसका दिल नहीं किया कि इन गाउन्स को फेंक दे। तो एक दोपहर की बात है, चर्च में कोई क्रिश्चियनिंग चल रही थी। तो ये उस दिन बहुत बिजी था चीज़ों को साफ करने में। ये वेट कर रहा था कि विकार जब चले जाए तो मैं चीज़ों को ठीक करके जल्दी यहाँ से निकलूं। तो इसने क्या देखा, विकार जो कि चर्च में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेस होता है, तो विकार जो कि नए विकार थे चर्च के, वो इसके पास में आए। लगभग 30-40 साल एज रही होगी उनकी, वो इसके पास में आए। उनका फेस एकदम लाल था, एनर्जेटिक था, और इस चर्च में वो नए थे। ये भले ही 16 साल से यहाँ पर काम कर रहा हो, लेकिन वो नए थे, इससे बड़ी पोजीशन पर थे। अब हमने अक्सर देखा है जब कोई ज़्यादा एजुकेटेड नया नया इंसान आता है तो वो हर चीज़ में, हर एक्टिविटी में इन्वॉल्व होता है। तो इस नए विकार को भी आदत थी हर चीज़ में घुसने की। तो ये जो नए विकार थे ये एल्बर्ट को बिल्कुल पसंद नहीं थे। ये पुराने विकार को बड़ा मिस करता था, जिनको हमेशा सफाई चाहिए थी, हर चीज़ में घुसने की कोशिश नहीं करते थे जैसे ये नए विकार करते थे। लेकिन फिर भी इसने सब्र रखा। इसको लगा कि ये नए विकार भी टाइम के साथ में चेंज हो जाएंगे, ठीक हो जाएंगे। अब नए विकार इसके पास में आया और आकर बोले कि आप मेरे साथ वेस्ट्री में चलो, मुझे आपसे कोई बात करनी है। एल्बर्ट क्या बोल सकता था, उसने बोला चलिए। वो जब विकार के साथ में जाने लगा तो उसने विकार की एक बार तारीफ की। विकार ने उस तारीफ को बड़ा प्राइडली लिया। इसके बाद वो वेस्ट्री में एंटर करते हैं। एल्बर्ट अंदर जाके थोड़ा चौंक गया। उसने वहां देखा कि अंदर दो और चर्च वार्डन बैठे हुए थे। चर्च वार्डन थोड़े एज में बड़े थे और सालों से यहाँ पर चर्च वार्डन का काम कर रहे थे। विकार जाकर उन दोनों के बीच में बैठ गया। एल्बर्ट समझने की कोशिश कर रहा था कि माजरा क्या है, मुझे इन्होंने बुलाया क्यों है। उसको फील हो रहा था कि कुछ तो बात है। वो जो दो चर्च वार्डन बैठे हुए थे वो थोड़े परेशान से लग रहे थे। देखने में लग रहा था जैसे विकार उनसे कुछ ऐसा करवाना चाह रहा है जो वो नहीं करना चाहते। एल्बर्ट चुपचाप उन लोगों के सामने खड़ा रहा और फेस पर किसी टाइप का कोई एक्सप्रेशन नहीं दिया। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इस चर्च में काम करने से पहले इस Verger एल्बर्ट ने बहुत सारे काम किए थे। इसने घरों में काम किया था, एक पेज बॉय का काम किया था, बटलर के यहाँ पे एम्प्लॉय भी था ये इस चर्च में आने से पहले, Verger बनने से पहले। एक लंबा पतला डिग्निफाइड क्लीन कट आदमी था ये पहले, साफ सुथरा रहता था, अपना काम अच्छे से करता था, कुल मिलाकर परफेक्शन के साथ में करता था। तब इसको ये Verger की पोजीशन मिली थी। मतलब कोई तो बात है इसमें। आज 16 साल इसको काम करते हुए हो गए, आज तक किसी ने इस तरह इसको बुलाया नहीं। तो आज माजरा क्या है ये समझने की कोशिश कर रहा था। तो विकार इससे बोला कि एल्बर्ट एडवर्ड, आप अपने काम अपनी ड्यूटीज बहुत अच्छे तरीके से करते हो, सेटिस्फैक्ट्री वे में, लेकिन एक चीज़ जो मुझे पता चली कि आप इलिटरेट हो, ना तो आप पढ़ना जानते हो ना लिखना। एल्बर्ट को ये चीज़ सुनकर थोड़ा शौक लगा, मतलब आज तक उससे ये चीज़ पूछी नहीं गई। 16 साल इसको यहाँ पर काम करते हुए हो गए, आज लोगों को जाकर ख्याल आ रहा है कि ये पढ़ा लिखा है या नहीं। इसने रिप्लाई किया कि आपसे पहले जो विकार थे सर यहाँ पर, उनको भी ये चीज़ पता थी, और उनसे पहले जो विकार थे उनको भी ये चीज़ पता थी, और जिस तरह मैं यहाँ पर काम करता हूँ उसको देखते हुए आज तक किसी को तकलीफ नहीं हुई इस चीज़ की। तो विकार ने उससे कहा कि देखो, हमारा चर्च एक डिग्निफाइड चर्च है, तो ऐसी जॉब आप बिना पढ़े लिखे तो कर नहीं सकते। हाँ, एक बीच का रास्ता है, अगर आपको 3 महीने दिए जाएं तो आपको पढ़ना लिखना सीखना होगा, तब जाकर आप आराम से ये जॉब कीजिए। तो एल्बर्ट उनसे बोला, सर ये मेरी कोई एज है पढ़ने लिखने की, अब मेरी एज निकल गई, जो चीज़ मैं ज़िंदगी भर नहीं सीख सका वो 3 महीने में क्या सीखूंगा। अगर आपको मुझे निकालना है तो निकाल दीजिए सर, आपको अगर मेरा कोई पढ़ा लिखा रिप्लेसमेंट मिल जाता है तो मैं खुद रिज़ाइन कर दूंगा। एल्बर्ट अच्छे से जानता था ये जो नया विकार आया है ये इस चर्च के लिए ठीक नहीं है, इस चर्च के क्लासी नियमों के लिए ठीक नहीं है। फिर भी उसने विकार के साथ कोई बहस नहीं की, उसने पोलाइटली गेट बंद कर दिया और वहां से चला गया। अपनी डिग्निटी को उन तीनों के सामने मेंटेन करने के लिए उसने जॉब छोड़ दी, लेकिन वो अंदर से हिल चुका था कि अब वो करेगा क्या। भाई इतना जल्दी इतने पुराने काम को छोड़ देना और दूसरे काम पर शिफ्ट करना इतना आसान थोड़ी होता है। बहुत दुखी था बेचारा, क्योंकि अब वो घरों के काम में वापस नहीं जाना चाहता था कि पेज बॉय बन जाए, या अब उम्र हो चुकी है भाई, ऐसे काम शोभा थोड़ी देते हैं। इसने तो सोच रखा था कि मरने तक Verger का काम करूंगा, लेकिन इसको क्या पता था ऐसी सिचुएशन भी आ जाएगी, निकाला जाएगा। कुछ सेविंग्स थी इसके पास में, कुछ पैसे थे, उसी से इसको कुछ करना था। अब यही सोचता सोचता थकता हारता ये एक सिगरेट ढूंढने लगा, चलता चलता, और आसपास पूरे रास्ते जहां ये चल रहा था ये सिगरेट ढूंढने लगा कि एक सिगरेट मिल जाए। लेकिन काफ़ी दूर तक चलने के बाद में भी इसको एक शॉप नहीं मिली जहां ये एक सिगरेट खरीद सके। इतना दूर तक चलने के बाद में भी इसको ऐसा लगा एक सिंगल सिगरेट की शॉप नहीं है यहाँ पर। आखिरकार इसे एक छोटी सी दुकान मिली बड़ी मुश्किल से, जहां से इसने सिगरेट और तंबाकू खरीदा थोड़ा सा। घर जाकर इसने एक डिसीजन लिया। डिसीजन क्या लिया, ये घर आया, काफ़ी देर तक इसने सोचा, और अगले दिन ये उसी स्ट्रीट में, उसी गली में वापस गया जहाँ पर एक सिगरेट की सिंगल शॉप नहीं थी। वहाँ पर एक शॉप को इसने किराए पर खरीदा। अब इसको समझ में आ गया था कि Verger की जॉब छोड़ने के बाद ये क्या करेगा। इसने उसी गली में एक दुकान किराए पर लेकर एक सिगरेट की शॉप डाली और लगभग एक साल तक इसने वो काम किया। ये अपने काम में बहुत अच्छा था, मैंने आपको बताया, ये कोई भी काम करता था बड़े मन से, बड़े दिल से करता था। आज पहली बार ये खुद के लिए काम कर रहा था और एक साल के अंदर इसका बिजनेस ग्रो करने लगा। और जब इसका बिजनेस अच्छा चलने लगा तो इसने सोचा क्यों ना एक और शॉप डाली जाए। एक और शॉप ली इसने और एक शॉप पर मैनेजर बैठा दिया। शॉप इसने ऐसी जगह ली जहाँ पर एक भी सिगरेट की शॉप नहीं थी, टबैको की शॉप नहीं थी, तो वहीं पर एक शॉप ली और धीरे धीरे इसने काम बड़ा करना शुरू कर दिया। और लगभग दस सालों के बाद में, कड़ी मेहनत के बाद में इसने एक से दो और दो से दस दुकानें कब कर ली पता भी नहीं चला, जिससे इसके पास बहुत सारे पैसे हो गए। अब उन पैसों का कुछ करना था तो इसने वो पैसे बैंक में डालने की सोची। जब ये बैंक गया तो जिंदगी इसके पास एक पूरे सर्कल में घूम करके आई। बैंक मैनेजर ने इससे कहा कि इतने सारे पैसे हैं आपके पास में, तो आप इनको बैंक में क्यों डाल रहे हो? आप इन्हें स्टॉक्स में इन्वेस्ट करो, सिक्योरिटीज में लगाओ, एफडी करवा लो। एल्बर्ट बोला, ना बाबा ना, मैं अपने पैसे के साथ में कोई रिस्क नहीं लेना चाहता, इसको बस सेफ्टी से रखना चाहता हूं आपके बैंक में। तो मैनेजर ने इससे कहा कि आपके बिहाफ पर हम इन्वेस्ट कर देंगे, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बस कुछ बस कुछ पेपर्स पर साइन कर देना। तो एल्बर्ट बोला, भाई मुझे साइन करना ही तो नहीं आता। मैनेजर ये देखकर बड़ा हैरान हुआ कि एक आदमी जिसके पास इतना पैसा है उसे पढ़ना लिखना नहीं आता। तो मैनेजर बोला, आप बिना पढ़े लिखे इतना कुछ कर सकते हो, तो आप अगर पढ़े लिखे होते तो सोचो क्या कर लेते। तो अल्बर्ट बोला <laughs> कि अगर मैं पढ़ा लिखा होता ना तो एक चर्च में नौकरी कर रहा होता Verger की। और इसी लाइन के साथ ये कहानी खत्म होती है दोस्तों।